नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव बाद शिक्षकों का होगा तबादला। Jharkhand में सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का अंतर जिला स्थानांतरण पंचायत चुनाव के बाद होगा। पिछले महीने कैबिनेट की बैठक में अंतर जिला स्थानांतरण नियमावली को मंजूरी मिल गई, लेकिन इसकी अधिसूचना जारी नहीं हो सकी है। पंचायत चुनाव के आचार संहिता की वजह से इसे जारी नहीं किया गया। पंचायत चुनाव के परिणाम जारी होने के बाद अधिसूचना निकाली जाएगी। साथ ही शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, Jharkhand में शिक्षकों का तबादला लंबे समय से नहीं हो सका है। दो हज़ार पंद्रह सोलह की नियुक्ति प्रक्रिया में करीब सात हज़ार ऐसे शिक्षक हैं जिनकी नियुक्ति दूसरे जिलों में की गई थी। Jharkhand में इक्कीस मई तक बारिश के आसार। Jharkhand में इक्कीस मई तक विभिन्न इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि उत्तर पूर्वी, मध्य एवं दक्षिणी भाग में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मेघ गर्जन व वज्रपात की आशंका है। तेज हवाएं भी चल सकती है। राज्य के उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं कहीं लू भी चल सकती है। बता दें, राज्य में अगले दो से तीन दिनों तक अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। उसके बाद अगले दो से तीन दिनों में अधिकतम तापमान में गिरावट हो सकती है। Jharkhand सरकार का बड़ा फैसला, ब्लड डोनरों को मिलेगा डिजिटल प्रमाण पत्र। अब ब्लड डोनरों को सरकार डिजिटल प्रमाण पत्र देगी। इस प्रमाण पत्र की वैधता एक वर्ष की होगी। ब्लड डोनर इस प्रमाण पत्र का उपयोग करके Jharkhand के किसी भी ब्लड बैंक से अपने स्वयं के लिए एक यूनिट ब्लड ले सकेंगे। यह निर्णय स्वास्थ्य विभाग Jharkhand सरकार ने लिया है। सरकार ने रक्तदान को प्रोत्साहित करने के लिए ऐसा निर्णय लिया है। विभाग ने रक्तदान के क्षेत्र में कार्य कर रहे सभी उत्साहित रक्तदाताओं और संगठनों के लिए भी बड़ी खुशखबरी दी है। इसके तहत जो संगठन या संस्था रक्तदान शिविर आयोजित करते हैं, उन्हें उनके सम्मानित रक्तदाता के लिए आवश्यकता पड़ने पर उनके द्वारा कराए गए कुल रक्तदान का अधिकतम दस प्रतिशत तक रक्त उनकी अनुशंसा पर उपलब्ध कराया जा सकेगा। हेमंत सोरेन के करीबी रहे रवि केजरीवाल से अब पूछताछ। भ्रष्टाचार के आरोप में निलंबित आई ए एस pooja singhal की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, प्रवर्तन निदेशालय को नए नए राज पता चल रहे हैं। जांच की कड़ी में नए नए चेहरे भी जुड़ते जा रहे हैं। इन चेहरों के जुड़ने से नए खुलासे भी हो रहे हैं। बता दें, अब ई डी ने पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कभी करीबी रहे रवि केजरीवाल को कार्यालय में तलब किया है। रवि केजरीवाल ई डी कार्यालय पहुंच गए हैं। उनसे पूछताछ में क्या क्या नया खुलासा होता है, इस पर सबकी नज़र बनी हुई है।
लातेहार में नक्सलियों ने नौ वाहनों को फूका। लातेहार जिले के महुआडांड़ प्रखंड के बंसकरचा सी आर पी एफ कैंप से महज एक किलोमीटर की दूरी पर महुआडांड़ डाल्टनगंज मुख्य पथ के किनारे दिलीप पांडे के रोड निर्माण प्लांट पर तीस से पैंतीस की संख्या में माओवादियों ने शनिवार देर रात करीब साढ़े दस बजे एक से डेढ़ घंटे तक जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान माओवादियों ने चार पानी टंकी, दो जे सी बी, एक टेलर, एक सात सौ चार वाहन और एक पोकलेन समेत कुल नौ वाहनों को आग के हवाले कर दिया। वहीं रोड निर्माण प्लांट के सुपरवाइजर अंतोनिस लकड़ा के साथ माओवादियों ने मारपीट भी की। घटना के समय प्लांट के मैनेजर विश्वनाथ चंद्रवंशी और लगभग पंद्रह लोग मौजूद थे। हाई कोर्ट में चार जून तक गर्मी की छुट्टी। Jharkhand हाई कोर्ट में सोलह मई से चार जून तक ग्रीष्मावकाश हो गया है। इस अवधि में नौ दिन वेकेशन कोर्ट बैठेगी। वेकेशन कोर्ट में सुबह नौ बजे से फिजिकल सुनवाई होगी। सभी दिन एकल पीठ ही मामलों की सुनवाई करेगी, लेकिन जरूरत पड़ने पर खंडपीठ भी मामलों की सुनवाई के लिए बैठेगी। बता दें, जिन मामलों की खंडपीठ में सुनवाई जरूरी होगी और मेंशन किए जाने पर सुनवाई स्वीकार करने के बाद खंडपीठ का गठन किया जाएगा। Jharkhand उच्च न्यायालय में ग्रीष्मकालीन अवकाश में वेकेशन कोर्ट में अत्यंत जरूरी मामलों की ही सुनवाई होगी। आई ए एस पूजा पति अभिषेक, ससुर व रवि केजरीवाल से ई डी ने की पूछताछ। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ई डी के शिकंजे में आई Jharkhand की निलंबित आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल से लगातार पूछताछ जारी है। ई डी के अधिकारियों ने गिरफ्तारी के बाद पूजा सिंघल को रिमांड पर लिया है और पिछले कुछ दिनों से उनसे पूछताछ की जा रही है। बता दें, पूजा सिंघल से पूछताछ की गई, बल्कि उनके पति अभिषेक झा, ससुर कामेश्वर झा से भी पूछताछ की गई है। जे एम एम के पूर्व कोषाध्यक्ष रवि केजरीवाल भी ई डी ऑफिस पहुंचे, उनसे पूछताछ की गई। इधर पूजा सिंघल व सी ए सुमन सिंह से ई डी ऑफिस में उनके परिजनों ने मुलाकात भी की है। Jharkhand पंचायत चुनाव आठ जिलों के छब्बीस बूथों पर दोबारा होगी वोटिंग। Jharkhand पंचायत चुनाव के पहले चरण का मतदान शनिवार को संपन्न हो गया, लेकिन मतपत्रों में गड़बड़ी के कारण राज्य निर्वाचन आयोग ने आठ जिलों के छब्बीस बूथों पर सोलह मई को पूर्ण मतदान का फैसला लिया है। इनमें हजारीबाग, गढ़वा, चतरा, सरायकेला, खरसावां, बोकारो, सिमडेगा, गोड्डा और पश्चिमी सिंहभूम जिले शामिल हैं। इन जिलों में सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू होगी। आपको बता दें कि चौदह मई को पहले चरण का चुनाव संपन्न हो गया, इसमें अड़सठ फीसदी वोटिंग हुई है। भीषण गर्मी में पेयजल संकट से बढ़ी परेशानी। पलामू जिले में एक तरफ जहां पारा चढ़ने से लोग बेहाल हैं, वहीं पेयजल संकट ने इनकी परेशानी और बढ़ा दी है। बता दें, पीने के पानी के लिए एक कड़ी मकसद कर रहे हैं। पलामू प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर के कांदू मोहल्ले में पेयजल संकट गहरा गया है। इस मोहल्ले में रहने वाले लोग गंभीर पेयजल संकट से जूझ रहे हैं। जल स्तर नीचे चले जाने के कारण इस मोहल्ले के नब्बे प्रतिशत हैंडपंप जवाब दे चुके हैं।
इस मोहल्ले के अधिकतर लोगों को शहरी जलापूर्ति योजना का लाभ नहीं मिल रहा है, क्योंकि मोहल्ले के कुछ हिस्सों में जलापूर्ति के लिए पाइपलाइन नहीं बिछाया गया, जबकि निचले इलाकों में दस से पंद्रह मिनट ही जलापूर्ति होती है। सरकारी गवाह बन सकते हैं आई ए एस पूजा सिंघल के पति। निलंबित आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा को प्रवर्तन निदेशालय सरकारी गवाह बना सकता है। मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम के तहत अनुसंधान के दौरान छह मई को आई ए एस पूजा सिंघल व उनके सहयोगियों से जुड़े देश के पांच राज्यों के बीस से अधिक ठिकानों पर छापेमारी के बाद से ही अभिषेक झा ई डी की हर कार्रवाई में साथ साथ हैं। बता दें, पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट की गिरफ्तारी और उसके बाद आई ए एस पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के वक्त भी अभिषेक झा ई डी कार्यालय में मौजूद रहे। अभिषेक झा ई डी के अनुसंधान में पूरा सहयोग कर रहे हैं। वे ई डी को एक एक जानकारी, एक एक दस्तावेज उपलब्ध करा रहे हैं। पिछले दस दिनों से दिन भर उनका ई डी के कार्यालय में आना जाना लगा हुआ है। Jharkhand युवा सदन में उठाया अनुबंध कर्मियों का मुद्दा। तीन दिवसीय Jharkhand युवा सदन तीन पॉइंट जीरो के दूसरे दिन रविवार को Jharkhand के विभिन्न क्षेत्रों से आए युवाओं और छात्रों का चयन हुआ, जिसमें रांची के अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के छात्र नेता रवि अग्रवाल का चयन रांची विधानसभा से विपक्ष के विधायक के रूप में हुआ। सदन में विभिन्न मुद्दों पर बहस हुई। बता दें, इस कार्यक्रम के माध्यम से युवाओं को यह भी सिखाया जा रहा है कि किस तरह सदन में कार्रवाई होती है, पक्ष और विपक्ष के सदस्य अपने एजेंडों पर कैसे चर्चा करते हैं, कैसे अपने क्षेत्र की समस्या को सदन के पटल पर रखते हैं। राष्ट्रीय लोक अदालत में इक्कीस सौ पचासी मामलों का निपटारा। रामगढ़ जिले में राष्ट्रीय लोक अदालत में इक्कीस सौ पचासी मामलों का निष्पादन हुआ। निष्पादित सभी मामलों में सेटलमेंट अमाउंट एक करोड़ छप्पन लाख इक्कीस सौ पंद्रह निर्धारित की गई है। यह जानकारी रविवार को प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश बी के गौतम ने दी। बता दें, डालसा के अध्यक्ष एवं प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश बी के गौतम ने बताया कि राष्ट्रीय लोक अदालत को सफल बनाने के लिए छह बेंच बनाए गए थे। पहले बेंच में इलेक्ट्रिसिटी बिल से संबंधित मामलों का निष्पादन किया गया। P L F I commander Lanka Pahan को मारने वाले पुलिस अधिकारी सम्मानित। प्रतिबंधित नक्सली संगठन People's Liberation Front of India के सब जोनल कमांडर लंका पाहन को मुठभेड़ में मार गिराने वाले पुलिस अधिकारियों और जवानों को रविवार को पुलिस कार्यालय में सम्मानित किया गया। सम्मानित होने वाले पुलिस अधिकारियों में खूंटी के ए एस पी अभियान रमेश कुमार, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी अमित कुमार, मुरहू के थाना प्रभारी विक्रांत कुमार, मुरहू थाने के एस आई बलराम कुमार सिंह, संदीप कुमार, अर्जुन कुमार सिंह आदि शामिल हैं।
पाकुड़ में जज साहब का ए सी ठीक नहीं करना पड़ा महंगा। गर्मी में पाकुड़ के एक जज साहब इस कदर परेशान हुए कि उन्होंने ए सी मिस्त्री के खिलाफ पाकुड़ नगर थाने में एफ आई आर दर्ज करवा दी और उसे जेल भिजवा दिया। दरअसल जज साहब के रूम का ए सी खराब हो गया। गर्मी से बेहाल जज साहब ने पाकुड़ बाजार के एक ए सी मिस्त्री को फ़ोन किया। ए सी मिस्त्री बार बार जज साहब के घर जाने से टाल मटोल करता रहा। अंत में परेशान होकर जज साहब ने थाने में ए सी मिस्त्री के खिलाफ एफ आई आर दर्ज करवा दी। बता दें, जज का मामला था, इसलिए पुलिस ने भी त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी ए सी मिस्त्री को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। अब ए सी मिस्त्री के परिजन उनकी जमानत के लिए परेशान हैं। Jharkhand में नागपुरी के साथ जुल्म हो रहा, मधु मंसूरी। नागपुरी जगत के भीष्म पितामह पद्मश्री मधु मंसूरी हंसमुख ने कहा है कि Jharkhand में नागपुरी के साथ जुल्म हो रहा है। शासन और प्रशासन यहाँ के लोगों को भावनाओं को या तो समझ नहीं पा रहे या फिर एक षड्यंत्र के तहत नज़रअंदाज किया जा रहा है। गुमला के टैसेरा स्थित हेरिटेज फाउंडेशन कार्यालय में रविवार को नागपुरी साहित्य संस्कृति मंच की जिला कमेटी गठन के लिए आयोजित बैठक में मधु मंसूरी ने अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि नागपुरी भाषा और संस्कृति के लिए नागपुरी भाषा को जाने और समझे की जरूरत है। विलुप्त हो रहे भाषा के संरक्षण और संवर्धन के लिए संकल्प लेने की जरूरत है। किसानों को सब्सिडी पर मिल रहा धान बीज। देश भर में मानसून का संकेत होने के साथ ही खरीफ फसलों की तैयारी शुरू हो जाती है। सभी राज्य अपने अपने राज्य में किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए योजनाएं शुरू कर देते हैं। बता दें, Jharkhand में भी राज्य के किसानों को खेती करने के लिए समय पर बीज मिल जाए, इसके लिए बीज वितरण योजना शुरू कर दी गई है। योजना के तहत किसानों के बीच अनुदानित दर पर धान के बीज का वितरण शुरू हो चुका है। इस योजना का लाभ किसान उठा रहे हैं। राज्य में बीज विनिमय एवं वितरण कार्यक्रम अंतर्गत खरीफ फसलों के बीज का वितरण शुरू हो गया है। राज्य के विभिन्न जिलों में किसानों को बीज दिए जा रहे हैं। अभिभावक अपने बच्चों को कलम दे, डॉक्टर इरफान अंसारी। रविवार को जामताड़ा विधायक doctor Irfan Ansari L I C building में स्थापित एपेक्स एजुकेशन कोचिंग सेंटर के वार्षिक उत्सव में शामिल हुए। इस अवसर पर उन्होंने उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले होनहार बच्चों को प्रशस्ति पत्र व मेडल देकर सम्मानित किया। उन्होंने अपने अनुभव भी छात्रों के साथ साझा किया एवं जीवन में कठिन परिश्रम कर मुकाम हासिल करने हेतु प्रेरित किया। हेमंत सोरेन से उनके नजदीकियों में चर्चा। प्रवर्तन निदेशालय ई डी द्वारा रविवार को समन किए जाने के बाद रवि केजरीवाल एक दफा फिर चर्चा में है। रवि केजरीवाल कभी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का करीबी हुआ करता था।
बता दें, इसकी वजह उसके परिवार का Jharkhand मुक्ति मोर्चा से शीर्ष नेतृत्व से गहरा जुड़ाव था। केजरीवाल का परिवार छत्तीसगढ़ के रायपुर का रहने वाला है। बाद में इस विरासत को रवि केजरीवाल ने संभाला। लगभग ग्यारह से बारह वर्ष तक वह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन के विश्व स्तर लोगों में शुमार था, जिसके जिम्मे पार्टी के लिए फंड जुटाने से लेकर तमाम वित्तीय व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी थी। लेकिन दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में विधानसभा चुनाव का परिणाम आने के कुछ माह बाद रवि केजरीवाल की दूरी झामुमो से बढ़ने लगी। उसे संगठन से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। बंधु तिर्की बेटी के लिए नीचे से लेकर ऊपर तक किए फील्डिंग टाइट। रांची जिले के मांडर विधानसभा क्षेत्र से विधायक रह चुके बंधु तिर्की इस बार उपचुनाव में अपनी बेटी को मैदान में उतारना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने राज्य स्तर से लेकर केंद्र तक के नेताओं तक अपनी बात पहुंचा दी है, लेकिन अभी हरी झंडी नहीं मिली है। इसके पीछे दो कारण है। पहला तो यह कि बंधु तिर्की अभी हाल में ही कांग्रेस में शामिल हुए थे और दूसरी बात यह कि पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव उनका लगातार विरोध करते रहे हैं। रामेश्वर उरांव की पसंद वहां पिछले चुनाव में किस्मत आजमा चुके सनी टोपो है और माना जा रहा है कि उन्होंने भी अपनी बात ऊपर तक पहुंचा दी है। रघुवर दास को गिरफ्तार कराने की पूरी कोशिश में सरजू राय। लंबे अरसे से मेन हट घोटाले को लेकर आवाज उठा रहे जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने राज्य सरकार को अल्टीमेटम दिया है कि अगर इक्कीस मई तक दो सिद्ध अभियुक्तों के खिलाफ मुकदमा चलाने की ठोस कार्रवाई नहीं हुई तो वे न्यायालय की शरण लेंगे। एक बयान जारी कर उन्होंने कहा है कि मेन हट घोटाले में Jharkhand उच्च न्यायालय ने अब तक दो बार स्पष्ट आदेश दिया है कि आवेदक भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के आयुक्त अथवा सचिव के पास वाद दायर करने जाए। यदि मामले में तथ्य होगा तो ब्यूरो कार्रवाई करेगा। हेमंत सोरेन के मुश्किलें और बढ़ी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। अब हेमंत सोरेन के अपने नाम पर खनन पट्टा आवंटित मामले की जांच में महालेखाकार की भी कार्रवाई शुरू हो गई है। सूत्रों के अनुसार महालेखाकार कार्यालय के अधिकारियों ने रांची में डी सी ऑफिस स्थित जिला खनन पदाधिकारी के कार्यालय से अनगढ़ा में मुख्यमंत्री को आवंटित खनन पट्टा से संबंधित दस्तावेजों की पड़ताल शुरू कर दी है। कई फाइल लेकर अधिकारी गए हैं। विभाग के सूत्रों ने बताया कि महालेखाकार आवंटन प्रक्रिया और फिर इसके रद्द होने तक के मामलों की कड़ियों को जोड़कर देखने जा रहे हैं। पूजा सिंघल के बाद एक और आई ए एस पर बड़ा आरोप। Jharkhand में आई ए एस पूजा सिंघल के बाद एक और आई ए एस अधिकारी पर बड़ा आरोप लगा है। ये आरोप बी जे पी ने लगाई है। बी जे पी के मुताबिक पलामू डी सी शशि रंजन ने अपने रिश्तेदारों के नाम पर खान आवंटित किया है।
बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने रविवार को प्रेस वार्ता कर हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भ्रष्ट अधिकारियों को संरक्षण देने का आरोप लगाया। साथ ही पलामू डी सी शशि रंजन और पलामू के प्रोजेक्ट मैनेजर अशोक कुमार पर भी सवाल उठाए। अशोक कुमार को आई ए एस पूजा सिंघल का करीबी बताकर उन्हें भी जांच के दायरे में लाने की मांग की है। सोलह मई को लगने वाला है चंद्र ग्रहण। वर्ष दो हज़ार बाईस का पहला चंद्र ग्रहण पंद्रह और सोलह मई को दुनिया के विभिन्न हिस्सों से देखा जाएगा। हालांकि इस बार यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। बता दें, I S T के अनुसार ग्रहण सोलह मई की सुबह सात बजकर दो मिनट पर लगेगा और दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर समाप्त होगा। प्राचीन काल से ही हमारे धार्मिक ग्रंथों और विद्वानों द्वारा यह माना जाता है कि सूर्य और चंद्र दोनों ग्रहण गर्भवती महिलाओं के लिए खराब होते हैं। रिम्स का शौचालय बना लेबर रूम। रांची स्थित रिम्स के सर्जरी आई सी यू के शौचालय में महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया। जच्चा और बच्चा की जान खतरे में देख आनन फानन में सर्जरी विभाग के जूनियर डॉक्टरों ने मानवता दिखाते हुए प्रसव कराया। बता दें, महिला Jharkhand के कोडरमा जिले के झुमरी तिलैया की रहने वाली है। महिला के पति के पेट का ऑपरेशन हुआ था। इस दौरान गर्भवती महिला अपने पति के साथ सर्जरी वार्ड में थी। सूचना देने के बाद भी गायनी विभाग की डॉक्टर नहीं आई तो सर्जरी विभाग के डॉक्टरों ने ही प्रसव कराया। इस दौरान रिम्स का शौचालय लेबर रूम में तब्दील हो गया था। मां और बच्ची दोनों खतरे से बाहर हैं। शिक्षा विभाग की पांच नियमावली को दी गई स्वीकृति। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की सात में से पांच नियमावली को कैबिनेट की स्वीकृति मिल गई है। विभाग ने पांच नियमावली में संशोधन व दो नई नियमावली तैयार करने की प्रक्रिया इस वर्ष शुरू की थी। इसमें से प्राथमिक, हाई स्कूल और प्लस टू विद्यालय शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। इसके अलावा Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली व शिक्षक स्थानांतरण नियमावली दो हज़ार उन्नीस में भी संशोधन किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.